Hey what's up guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप groww एप्लीकेशन के ऊपर अपने पैसों को कैसे withdrawal कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों कुछ लोगों को प्रॉब्लम आता है कि उनका बैलेंस जो है यहाँ पे withdrawal एबल बैलेंस में शो नहीं होता है, मतलब उनके वॉलेट में बैलेंस तो होता है बट यहाँ पे withdrawal सेक्शन में शो नहीं होता, मतलब पैसे withdrawal करने के लिए नहीं देता है। ठीक है, तो उसको कैसे जो है उसका सोल्यूशन क्या है तो मैं आपको बता दूं, जब भी आप कोई ट्रेड लेते हैं या फिर कोई स्टॉक को सेल करते हैं तो यहाँ पे तुरंत ही आपके वॉलेट में बैलेंस आ जाता है, बट यहाँ पे withdrawal सेक्शन में नहीं आता है। वो दोस्तों जो है या तो आपके जो है बैलेंस अवेलेबल में दिखाता है या फिर ओपनिंग बैलेंस में दिखाता है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ता है, लगभग 12 बजे से 8 बजे के बीच में, रात से सुबह के बीच में जो है बैलेंस में विड्रॉलेबल बैलेंस में ऐड हो जाता है। अगर फिर भी नहीं ऐड होता तो आप जो है रेस टिकट करके जो है कंप्लेन कर सकते हैं, बट यहाँ पे हो जाता है यूजली। अभी देखिए मेरे में withdrawal बैलेंस में शो कर रहा है, बट यहाँ पे अब दोस्तों क्या होता है, कुछ लोगों को प्रॉब्लम आता है जब भी वो पैसा withdrawal कर सक-, करते हैं तो यहाँ से withdrawal हो जाता है, बट जो है उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट नहीं होता है या फिर ट्रांजेक्शन जो है रिवर्स आ जाता है। तो जैसे मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे मैंने कुछ पैसे withdrawal किए थे, तो यहाँ पे मैं जब भी दोस्तों देखिए यहाँ पे मैंने मनी withdrawal किया एक सौ पैंतीस रुपये, बट दोस्तों क्या हुआ, ट्रांजेक्शन जो है रिवर्स हो गया, मतलब बैंक के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया, पैसे जो है मेरे withdrawal नहीं हुए। तो मैंने इसका कैसे सोल्यूशन किया तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे सबसे पहले आपको आना है, यहाँ पे बैंक डिटेल पे आना है। बैंक डिटेल पे आने के बाद आपको जिस भी अकाउंट में पैसे लेने हैं, तो जैसे मैंने जो है मेरा मेन अकाउंट यूनियन बैंक का है तो मैं इसी में ट्रांजेक्शन लेता हूँ। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, सिंपली इसको यहाँ से मेक प्राइमरी करना है। जैसे अभी सेंट्रल पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ से मेक प्राइमरी करने का ऑप्शन देगा, तो आप इसको मतलब प्राइमरी पर सेट कर दीजिए जिस भी अकाउंट में लेना चाहते हैं। और दोस्तों क्या प्रॉब्लम आता है कि जो है बैलेंस जो है यहाँ से withdrawal कर लेते हैं बट अकाउंट में नहीं पहुँचता है और पैसे फिर से रिफंड आ जाते हैं। तो उसके लिए आपको दो चीज़ें कर, करनी पड़ती है। सबसे पहले आपको मेक श्योर करना है कि आपके अकाउंट का केवाईसी हुआ है कि नहीं, क्योंकि अभी के टाइम पे केवाईसी जब नहीं होता तो भी जो है ट्रांजेक्शन बहुत ज़्यादा रिजेक्ट होता है। ठीक है, तो आपको सबसे पहले केवाईसी मेक श्योर करना कि आपका केवाईसी हुआ है या फिर नहीं, और आपके अकाउंट से जो है पैन कार्ड लिंक होना चाहिए। ये दोस्तों जो है प्रॉब्लम हो गया। उसके बाद जब मैंने मेरा जो है ट्रांजेक्शन जो है रिजेक्ट हो रहा था तो मैं दोस्तों जो है बैंक पे विजिट किया था, तो उन्होंने बताया कि आपका अकाउंट जो है माइनर अकाउंट है। जब मैं छोटा था, 18 जो है बिलो था, तब मैंने अकाउंट ओपन करवाया था, तो मेरा मतलब माइनर का अकाउंट था, तो भी जो है ट्रांजेक्शन रिजेक्ट हो रहा था, तो मैंने उसको जो है मेजर में अपग्रेड करवा लिया। तो आप भी जो है उसको मेजर में अपग्रेड करा सकते हैं। उसके बाद मैं बता देता हूँ, यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं मैं जो है पाँच सौ रुपये withdrawal कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ से विड्रॉ अभी मैं आपको सौ रुपये withdrawal करके दिखा सकता हूँ। तो देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, minimum amount to withdraw hundred, यानी मतलब सौ रुपये से कम आप withdrawal नहीं कर सकते हैं, सौ रुपये से ज़्यादा ही होना चाहिए। ठीक है, या फिर सौ रुपये भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक सौ एक रुपये withdrawal करके दिखा देता हूँ।
यहाँ से करेंगे withdrawal. उसके बाद दोस्तों जो है यहाँ पे देखिए withdrawal रिक्वेस्टेड जो है सक्सेसफुली हो गया और यहाँ पे दिखा रहा कि कब जो है बैलेंस क्रेडिट हो जाएगा। तो यहाँ पे दिखा रहा है ट्वेंटी नाइन्थ मार्च जो है और दो बजे तक के आसपास जो है यहाँ पे पैसे जो है क्रेडिट हो जाएंगे। ठीक है, अमाउंट भी यहाँ पे कट गया है। मैंने दोस्तों यहाँ पे कल ही withdrawal लगाया था, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मनी withdrawal किया था एक सौ उनतीस रुपये का और यहाँ पे जो है विड्रॉ कंप्लीट जो है कंप्लीट दिखा रहा है और बैलेंस भी जो है मेरे अकाउंट में आ गया था। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई जो है withdrawal से रिलेटेड डाउट है तो आप नीचे comment करके जो है पूछ सकते हैं।